करने के लिए जा रहे हैं। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहां उनके साथ में प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट भी मौजूद है। बीजेपी के कैंडिडेट हैं anil baluni और anil baluni अपना नामांकन दाखिल करने के लिए पहुंचे हैं और इस दौरान महेंद्र भट्ट भी उनके साथ में मौजूद हैं। तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। थोड़ी देर में आप वो तस्वीरें भी देखेंगे जब anil baluni अपना नामांकन फाइल करेंगे और साथ ही केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी भी उनके साथ में मौजूद हैं। ये तस्वीरें आप देखिए, एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं और उत्तराखंड की 5 सीटों पर लोकसभा का इलेक्शन है और पांचों सीटों पर कैंडिडेट के नाम अनाउंस कर दिए गए हैं। anil baluni जो कि बीजेपी से चुनाव लड़ेंगे और अपना नामांकन दाखिल करने के लिए anil baluni पहुंचे हुए हैं। हालांकि पहले जानकारी ये भी थी कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी उनके साथ में पहुंचेंगे जब वो नामांकन फाइल करेंगे। तो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, ये तस्वीरें हैं जहां पर बीजेपी के कई बड़े नेता उनके साथ में मौजूद हैं। और ज्यादा जानकारी के साथ में सुनील जुड़ गए हमारे संवाददाता। सुनील, तस्वीरें हम देख पा रहे हैं, anil baluni उनके अपना नामांकन दाखिल करने के लिए पहुंचे हैं, साथ में उनके केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी भी मौजूद हैं और महेंद्र भट्ट भी मौजूद हैं और साथ ही बीजेपी के कई और नेता भी नजर आ रहे हैं तस्वीरों में। बताइए क्या और जानकारी?
देखिए बिल्कुल anil baluni जो नामांकन कक्ष है यहाँ पर पहुंच चुके हैं। उनके साथ केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट भी मौजूद हैं। भट्ट जी, आज nomination होने जा रहा है, क्या कुछ कहना चाहिए?
देखिए, भव्यतम नामांकन है। अनिल जी बहुत बड़ा हमारा नाम है, हमारे राष्ट्रीय नेता के रूप में उनकी पहचान बनी है। प्रदेश के विकास में उनका जो योगदान है वो भुलाया नहीं जा सकता है। और मैं कह सकता हूँ आज उनका नामांकन है, भव्यतम जो नामांकन में जो लोग आए थे वही जीत का आधार बनने वाले। हर क्षेत्र के हर गांव के लोगों का प्रतिनिधित्व आज के नामांकन में है।
इसके बाद जनसभा का भी आप लोगों ने आयोजन रखा।
हाँ, निश्चित रूप से जनसभा होगी। माननीय प्रदेश के मुख्यमंत्री जी और हमारे प्रदेश प्रदेश दुष्यंत गौतम जी दोनों जनसभा के लिए पहुंचने वाले हैं।
तो अब थे महेंद्र भट्ट, आपने सुना बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष। अभी anil baluni nomination कराने पहुंचे हैं और इसके बाद यहां पर जनसभा का आयोजन रखा गया है। इस nomination में केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के साथ ही जो निवर्तमान सांसद रहे हैं तीरथ सिंह रावत तो यहाँ पर मौजूद हैं, पूर्व मुख्यमंत्री रमेश पोखरियाल निशंक यहाँ पर मौजूद है और इसके अलावा इस पूरी सीट के जो 14 विधानसभाओं के विधायक हैं वो भी nomination में यहाँ पर शामिल हुए हैं। इसके बाद nomination कराने के बाद यहाँ पर जनसभा का आयोजन रखा गया है जिसमें मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी शामिल होंगे। जी
तो बिल्कुल तस्वीरें हम देख पा रहे हैं, मुख्यमंत्री के भी शामिल होने की जानकारी मिल पा रही है। लेकिन यहाँ पर anil baluni के लिए अगर देखा जाए तो सीट काफी ज्यादा सुरक्षित मानी जा रही है, क्योंकि पिछले अगर कई सालों की हम बात करें तो बीजेपी यहां से जीतती भी रही है। और कितनी देर और लगेगी जिसके बाद में anil baluni अपना नामांकन दाखिल करेंगे और मुख्यमंत्री के पहुंचने की भी जानकारी मिल रही थी।
देखिए बिल्कुल, अब से अभी anil baluni नामांकन कराने को यहाँ पर पहुंचे हैं। आप देख सकते हैं कि nomination कक्ष के बाहर कुछ जरूरी जो औपचारिकताएं हैं उनको कंप्लीट कर रहे हैं। इस पूरे nomination में अभी करीब आधा से एक घंटे का समय उनको यहाँ पर लग सकता है डॉक्यूमेंट्स चेक करने में। इसके बाद जो जनसभा होगी, जनसभा में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी यहाँ पर पहुँचेंगे। करीब 1:30 बजे के आसपास जनसभा का यहाँ पर कार्यक्रम रखा गया है। गढ़वाल संसदीय सीट की मैं बात करूँ तो यहाँ पर 14 विधानसभाएं इस पूरी सीट में पड़ती हैं। 13 के 13 विधानसभाओं में यहाँ पर बीजेपी के विधायक मौजूद थे। एक विधानसभा जो बद्रीनाथ विधानसभा है, वहाँ पर कांग्रेस के विधायक राजेंद्र भंडारी वहाँ से विधायक थे, लेकिन आपने देखा कि अभी हाल के दिनों में ही राजेंद्र भंडारी ने बीजेपी को ज्वाइन कर लिया। उन्होंने जो अपनी विधायकी थी उससे भी बाकायदा रिजाइन कर लिया। तो हम कह सकते हैं कि इस संसदीय सीट की जो 14 की 14 विधानसभाएं हैं उन पर अभी बीजेपी का कब्जा है और ये बीजेपी के लिए एक बड़ी राहत भरी खबर हो सकती है कि जो विधानसभाएं हैं उनमें पूरी तरह से उसके विधायक हैं। तो ये anil baluni की राह काफ़ी कुछ इस सीट पर आसान बना सकती है। जी
सुनील, क्या कोई और भी कैंडिडेट आज अपना नामांकन फाइल कर सकता है या सिर्फ आज anil baluni ही अपना nomination फाइल करेंगे?
देखिए, anil baluni केवल anil baluni अपना नामांकन यहाँ पर फाइल कर रहे हैं। कांग्रेस के इस सीट से जो प्रत्याशी हैं गणेश गोदियाल, वो कल अपना nomination यहाँ पर फाइल करेंगे। यानी कि अब महज 2 दिन का समय है, 26 और 27 मार्च का समय बचा हुआ है। तो आज और कल जितने भी कैंडिडेट्स होंगे, आज और कल में ये लोग अपना अपना nomination फाइल करेंगे। आज anil baluni यहाँ पर नामांकन कर रहे हैं। बड़ी संख्या में यहाँ पर 14 की 14 जो विधानसभाएं हैं वहां से यहां पर लोग पहुंचे हैं। इसके बाद एक जनसभा का कार्यक्रम होगा जिसको मुख्यमंत्री संबोधित करेंगे, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी संबोधित करेंगी और जो प्रत्याशी हैं anil baluni वो खुद इस जनसभा को संबोधित करेंगे, जिसमें बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग उमड़े हुए हैं। आज सुबह से ही पौड़ी में लोगों के पहुंचने का सिलसिला शुरू हो गया था नामांकन के मद्देनजर। अब यहाँ से नामांकन कराने के बाद यहाँ से रोड शो शुरू होगा जो करीब 800 मीटर के डिस्टेंस में जो जनसभा स्थल है वहाँ पर पहुंचेगा। वहीं पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का भी पहुंचने का कार्यक्रम है। जी
सुनील, किस तरह की तैयारियां समर्थकों की तरफ से देखी जा रही हैं? रोड शो भी होना, उसके बाद में जनसभा भी होगी और बीजेपी के कई बड़े नेता आज उस मंच पर नजर आएंगे जो कि बीजेपी के पक्ष में वोट करने की अपील भी करेंगे। और ऐसे में अगर हम पिछला रिकॉर्ड देखें तो काफी ज्यादा मजबूती के साथ में बीजेपी यहां से जीतती भी रही है, तो ऐसे में काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट भी नजर आ रहे हैं anil baluni.
देखिए बिल्कुल, और खासकर अगर हम देखें 2014 और 19 के लोकसभा चुनाव को हम देखें तो उत्तराखंड की पांचों सीटों पर बीजेपी का दबदबा रहा है। और खासकर 2019 का अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखें बीजेपी का, तो बीजेपी की हर सीट पर सांसदों ने करीब 1.5 लाख से 3 लाख की तक की लीड ली है विपक्ष से। तो ये भी ये कह सकते हैं कि बीजेपी के जो कैंडिडेट्स हैं उनका कॉन्फिडेंस काफ़ी हाई है अपना पिछला ट्रैक रिकॉर्ड देखते हुए। और बीजेपी की कोशिश है कि कम से कम इसको हैट्रिक में तब्दील किया जाए पांचों की पांचों सीटों पे, और इसके साथ ही जो मतों का अंतर रहा है उसको बढ़ाया जाए। बीजेपी ने टारगेट दिया है कि प्रत्येक सीट को, पार्लियामेंट्री सीट को करीब 5 लाख मतों के अंतर से जीतेगी और इसके लिए आपने देखा कि बीजेपी की जो ग्राउंड लेवल पर तैयारियां रही हैं, जो सांगठनिक मजबूती बीजेपी के पास है, जो बूथ आधारित पॉलिटिक्स बीजेपी करती है कि अपने बूथों को मजबूत बनाएं, ये कहीं ना कहीं उसी का एक बीजेपी को बेनिफिट मिला है कि पिछले चुनाव में उसने करीब 1.5 से 3 लाख मतों के अंतर से प्रत्येक पार्लियामेंट्री सीट पर अपनी जीत दर्ज की है और इस बार कोशिश है कि करीब इस मत को, वोट डिफरेंस को 5 लाख के आसपास ले जाया जाए। आज anil baluni यहाँ पर पहुंचे हैं और उसके बाद जो जनसभा होगी, आप देखेंगे कि जनसभा में बीजेपी के तमाम जो लीडर्स हैं, चाहे वो निवर्तमान सांसद तीरथ सिंह रावत हों, साथ में अभी मौजूद हैं, पूरे रोड शो के दौरान वो यहाँ पर मौजूद रहेंगे। पूर्व मुख्यमंत्री रमेश पोखरियाल निशंक भी यहाँ पर मौजूद रहेंगे। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट हैं और इसके अलावा कैबिनेट मंत्री धन सिंह रावत जो श्रीनगर से विधायक हैं, कैबिनेट मंत्री सुबोध उनियाल जो नरेंद्र नगर विधानसभा सीट, जो गढ़वाल संसदीय सीट की एक प्रमुख सीट है, वो यहाँ पर पहुंचे हैं। तो ये तमाम पॉलिटिशियन आज आपको एक मंच पर दिखाई देंगे और बड़ी संख्या में यहाँ पर जो 14 की 14 विधानसभाएं हैं वहाँ से यहाँ पर कार्यकर्ता पहुंचे हुए हैं। तो अब देखना होगा कि इस बार जो अब वोटिंग के दिन बीजेपी कितने मतों के अंतर से इस बार इन सीटों पर जीत दर्ज करा पाती है, क्योंकि बीजेपी का एक दावा है कि हम इस बार लोकसभा में हैट्रिक बनाकर आगे निकलेंगे और बीजेपी की कोशिश रही है कि कम से कम 5 लाख मतों का अंतर इस बार विपक्ष को दिया जाए। जी
सुनील, अगर पौड़ी गढ़वाल सीट की बात कर ले तो यहाँ पर अगर पुराना कुछ इतिहास उठा के देखें तो काफी उतार चढ़ाव भरा इतिहास रहा इसका, क्योंकि पहले कई सालों तक कांग्रेस का कब्जा रहा, उसके बाद में लगातार बीजेपी भी कई सालों तक यहाँ पर जीतती रही। ऐसे में ये मुकाबला कितना ज्यादा दिलचस्प रहने वाला है और अगर यहाँ के मुद्दों की बात कर लें तो आज जनसभा को संबोधित भी करेंगे, तो क्या लग रहा है कि वो कौन कौन से मुद्दे हो सकते हैं जो कि जनता के सामने रखे जा सकते हैं?
देखिए, गढ़वाल संसदीय सीट पर अगर हम देखें 2014 और 19 के बाद खासकर डेवलपमेंट की ओर अगर हम देखें तो एक महत्वाकांक्षी परियोजना है ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना। कभी जिसकी कल्पना की जाती थी और लोग ये विश्वास नहीं कर पाते थे कि कभी पहाड़ों में ट्रेन चढ़ेगी, लेकिन कर्णप्रयाग रेल परियोजना जिस तरह से उसका करीब 70 से 80% काम कंप्लीट हो चुका है और अगले 1-2 सालों में बहुत संभावना इस बात की है कि इस पूरे प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर लिया जाएगा। तो एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है गढ़वाल के लिए और खासकर ऋषिकेश से चमोली ये चारधाम यात्रा का रूट भी है। ये माना जाता है कि इस परियोजना के अस्तित्व में आने के बाद जो गढ़वाल की है, जो उत्तराखंड की है, तस्वीर और तकदीर दोनों बदल जाएंगी। इतनी महत्वपूर्ण ये परियोजना है क्योंकि पहली बार पहाड़ों में लोग ट्रेन चलते हुए देखेंगे, चारधाम यात्रियों को सहूलियत होगी, तो उत्तराखंड में विकास के नए द्वार खुलेंगे।
ऐसी संभावना यहाँ पर जताई जाती है। और ख़ासकर हम रेल परियोजना के अलावा अगर हम रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में भी देखें तो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में भी यहाँ पर जो चारधाम रोड परियोजना है उसने उत्तराखंड के विकास में एक माइलस्टोन का काम किया है। चारधाम रोड परियोजना के अस्तित्व में आने के बाद हालांकि इस पर अभी भी काम चल रहा है, लेकिन 80 से 90% काम इसका कंप्लीट हो चुका है। चारों धामों को 4 लेन हाईवे से यहाँ पर जोड़ दिया गया है, तो उससे हम देखते हैं कि चारधाम यात्रा में एक बूम आया है। आपने पिछली बार देखा कि करीब 60 लाख के आसपास चारधाम यात्रियों ने चारों धामों के दर्शन किए, जो अभी तक चारधाम यात्रा के इतिहास में एक बड़ा रिकॉर्ड है। और जब चारधाम यात्री यहाँ पर आते हैं, चारधाम यात्रा को उत्तराखंड की आर्थिकी की, पर्यटन की एक रीढ़ कहा जाता है, और जिस तरह से यात्री यहाँ पर आते हैं उससे यहाँ की आर्थिकी तो बूम करती है, बेरोजगारों को रोजगार भी मिलता है। तो पिछले 10 सालों में जो डेवलपमेंट हुआ है, जाहिर है बीजेपी उसको यहाँ पर चुनाव का एक ग्राउंड बनाएगी, आधार बनाएगी, लोगों के बीच उसको लेकर जाएगी कि किस तरह से उसने पिछले 10 सालों में 2 कार्यकाल में लोकसभा के गढ़वाल के लिए यहाँ पर काम किया है। आगे क्या विजन होगा, जिस तरह से anil baluni जब कोटद्वार में थे, जब उन्होंने पहले दिन रोड शो अपना कोटद्वार में किया था, तो कोटद्वार क्षेत्र में एक जनता की प्रमुख मांग रही है कि कर्णाश्रम, जिसको भरत की तपस्थली कहा जाता है, जन्मस्थली कहा जाता है राजा भरत की, उसको उसके विकास का उन्होंने वहां पर वादा किया था कि वहां पर भरत स्मारक कण्व घाटी में बनाया जाएगा। ये लोगों की एक बहुप्रतीक्षित मांग रही है और कमोबेश हमने देखा कि अपने चुनाव प्रचार के दौरान बलूनी जहां जहां भी जा रहे हैं वहां की प्रमुख समस्याओं को पिक करके वो जनता से ये वादा कर रहे हैं कि मैं बोलूंगा नहीं लेकिन मैं काम करके दिखाऊंगा। राज्यसभा का उनका जो कार्यकाल रहा है, हम कह सकते हैं उनका एनालिसिस के आधार पर कि उन्होंने यहाँ पर जबरदस्त काम किया है, चाहे वो स्वास्थ्य सेवाओं के क्षेत्र में हो या फिर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के या फिर पुलों के क्षेत्र में। उन्होंने जहाँ जहाँ कुछ मुख्य मुख्य समस्याएं रही हैं, राज्यसभा सांसद रहते हुए उन्होंने इसका समाधान किया है। पौड़ी में माउंटेन म्यूजियम का भी उन्होंने हाल ही में शिलान्यास किया था। तो ये कुछ उपलब्धियां हैं जिनको बलूनी जनता के बीच रख सकते हैं। जी
और इस वक्त सुनील नवप्रभात भी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ रहे हैं। सुनील, उत्तराखंड की 5 लोकसभा सीटें, पहले फेज में चुनाव यहां पर होना है और ऐसे में anil baluni पौड़ी से अपना nomination फाइल करने के लिए आए हैं, स्मृति ईरानी उनके साथ हैं। जिस तरीके का मुकाबला पौड़ी में देखने को मिल रहा है अनिल बलूनी और कांग्रेस के अहम नेता गणेश गोदियाल दोनों के बीच में, ये कितना दिलचस्प और कितनी कड़ी सियासी टक्कर होगी?
देखिए, गढ़वाल की सीट पर वैसे तो हमेशा ही इस पर लोगों की नज़र रही है। एक बड़ा चैलेंज भी ये रहा है। लेकिन इस बार हम देख रहे हैं कि जिस तरह से anil baluni चुनाव मैदान में हैं, उनके पास राज्यसभा सांसद के होने के नाते एक बड़ा अनुभव है और इस सीट पर गढ़वाल संसदीय सीट पर कोटद्वार विधानसभा से 2002 में भी वो विधानसभा का चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन तब कुछ तकनीकी खामियों के चलते उनका नामांकन रद्द हो गया था। हालांकि लंबी कानूनी प्रक्रिया के बाद 2004 में उन्होंने फिर इसी सीट पर विधानसभा का उपचुनाव लड़ा। वो तब जीत नहीं पाए थे, लेकिन लगातार वो लोगों से उनका कनेक्शन यहाँ पर रहा है। दूसरी ओर हम देखते हैं कि कांग्रेस प्रत्याशी गणेश गोदियाल वो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, दो बार के वो विधायक रहे हैं श्रीनगर विधानसभा से, थलीसैंण विधानसभा से, तो उनके पास भी एक लंबा राजनीतिक अनुभव है, वो ग्राउंड पर लोगों के साथ जुड़े रहे हैं। तो इधर anil baluni ने जो राज्यसभा सांसद रहते हुए यहाँ पर काम किए हैं, उसका भी कहीं ना कहीं उनको फायदा मिलेगा। तो दोनों ओर से एक जबरदस्त टक्कर गढ़वाल संसदीय सीट पर देखने को मिल सकती है। जी
बिल्कुल, जबरदस्त टक्कर जो है वो गढ़वाल संसदीय सीट पर देखने को मिल सकती है। इसके अलावा गढ़वाल की बात की जाए तो गढ़वाल यहाँ हो रहे विकास कार्य और भविष्य की योजनाएं काफी अहम हैं और खुद प्रधानमंत्री कह चुके हैं कि जो ये दशक है ये पहाड़ का दशक है, ये उत्तराखंड का दशक है, ये देवभूमि का दशक है। तो ऐसे में उस विजन को जमीन पर उतारना, यहाँ की तस्वीर को बदलना एक बड़ी जिम्मेदारी anil baluni पर। सुनील।
जी, देखिए, गढ़वाल संसदीय सीट पर एक बड़ी बात जो आपने भी कही कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो लगातार उत्तराखंड के प्रति फोकस रहा है और anil baluni को प्रधानमंत्री का बेहद करीबी भी माना जाता है, तो ये कुछ बातें हैं जो सीधे वोटर्स को कनेक्ट कर सकती हैं, क्योंकि जो केदारनाथ और बद्रीनाथ दो महत्वपूर्ण जो बड़े धाम हैं वो दोनों इसी संसदीय सीट पर पड़ते हैं। केदारनाथ रुद्रप्रयाग में, तो जो बद्रीनाथ धाम है वो चमोली विधानसभा में पड़ता है, बद्रीनाथ विधानसभा में पड़ता है, और दोनों ही दोनों गढ़वाल संसदीय सीट का हिस्सा रहे हैं। पिछले अपने दो टर्म में प्रधानमंत्री ने जिस तरह से कायाकल्प किया केदारनाथ धाम का, बद्रीनाथ धाम का, वहां पर सौंदर्यीकरण की योजनाएं बनाई, उसका कहीं ना कहीं सीधे तौर पर आप बेनिफिट इस सीट पर आप देख सकते हैं। एक बड़ा मुद्दा होगा कि जिस तरह से केदारनाथ का सौंदर्यीकरण वहां पर किया गया, जिस तरह से बद्रीनाथ का एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर बद्रीनाथ का वहां पर डेवलपमेंट किया जा रहा है, उसका फायदा भी बीजेपी को इस चुनाव में सीधे तौर पर मिल सकता है।
बीजेपी के जो कैंडिडेट हैं anil baluni, उनको प्रधानमंत्री का करीबी माना जाता है, इसका भी उनको फायदा मिल सकता है। और खासकर पिछले कार्यकाल में जो उन्होंने काम किए हैं और लगातार भी बलूनी जब भी यहाँ पर चुनाव प्रचार में हो, जहाँ जहाँ भी अपनी सभाएं कर रहे हैं, लोगों से बातचीत कर रहे हैं, वो सिर्फ लोगों से एक बात कह रहे हैं कि मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं, काम करके दिखाऊंगा। जो समस्याएं हैं वो उन्होंने पॉइंट आउट की हैं जगह जगह, जहाँ जहाँ भी जिस विधानसभा क्षेत्र में वो जा रहे हैं वहाँ की प्रमुख समस्याओं को पॉइंट आउट कर रहे हैं और उन समस्याओं को वो बल्कि बाकायदा उसका निदान करने का आश्वासन भी, एक वायदा भी लोगों से कर रहे हैं कि वो अगर उनको चुनाव जिताकर भेजा तो वो निश्चित तौर पर इस काम को पूरा करेंगे। जिस तरह से मैंने अभी बताया कि कोटद्वार विधानसभा क्षेत्र में जो कर्णाश्रम है उसके डेवलपमेंट की उन्होंने बात कही, अलग अलग क्षेत्रों में कहीं पेयजल की समस्या है उसकी उन्होंने बात कही, तो लगातार जनता के मुद्दों को छू रहे हैं, उनसे कनेक्ट हो रहे हैं और लोगों को ये आश्वस्त कर रहे हैं कि जो समस्याएं यहाँ पर रह गई हैं उनको वो दूर करने का प्रयास करेंगे। तो इसका कहीं ना कहीं एक सीधे तौर पर फायदा बीजेपी को यहाँ पर मिल सकता है। जी
बिल्कुल, और गढ़वाल का हम समीकरण समझने की कोशिश करें, हाल के मुद्दों ने क्या असर लोगों पर डाला है, चाहे वो यूसीसी की बात हो या फिर कानून व्यवस्था के मामले में बदला हुआ उत्तराखंड का सख्त रुख हो, इन सब के चलते जनता में बड़ा संदेश बीजेपी की तरफ से पहुंचाने की कोशिश की जाती रही है।
देखिए, बड़ी बात यह भी है कि लोकसभा चुनाव के बीच ही ठीक उत्तराखंड की जो अपनी जो स्टेट गवर्नमेंट है उसको भी अभी 23 मार्च को 2 साल कंप्लीट हुए हैं और इस 2 साल के कंप्लीट होने पर 23 मार्च को सरकार ने जो अपना रिपोर्ट कार्ड रखा, वो रिपोर्ट कार्ड कहता है कि इन 2 सालों में सरकार ने बहुत सारी उपलब्धियां हासिल की हैं प्रदेश के विकास को लेकर, भविष्य की रीति और नीति को लेकर। इनमें खासकर हम कहें कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का एक मुद्दा जो बीजेपी के अपना कोर एजेंडा भी रहा है, उसको सबसे पहले लागू करने वाला उत्तराखंड पूरे प्रदेश, पूरे देश में एक ऐसा राज्य बना जिसने कहा था कि हम यूसीसी लाएंगे और यूसीसी यहाँ पर लागू किया गया। यहाँ पर नकल विरोधी एक ठोस कानून बनाया गया जो अन्य प्रदेशों के लिए भी एक नज़ीर साबित हो सकता है।
जी
नकल विरोधी कानून उत्तराखंड में बनाया गया, धर्मांतरण के विरुद्ध एक ठोस कानून उत्तराखंड में लाया गया। ये तमाम चीज़ें हैं जो राज्य सरकार ने की हैं और जो केंद्र सरकार की जो उत्तराखंड को लगातार यहाँ पर मदद मिलती रही है, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के क्षेत्र में हो, चाहे वो फाइनेंशियल तौर पर उत्तराखंड की हेल्प करने की बात रही हो।
जी बिल्कुल बिल्कुल, तो बीजेपी ने चारों तरफ से जोर लगाया है और anil baluni उम्मीदवार हैं गढ़वाल के, जो अपना nomination इस वक्त फाइल कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका चर्चा के लिए सुनील।